नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल और देखिए आज मैं एक ऐसे ही स्टॉक पे बात करने जा रहा हूं जो कि आप अगर ख़रीदेंगे तो आपके बच्चे का भविष्य बना देगा। ये स्टॉक इतना ज़बरदस्त तेज़ है, इतना ज़बरदस्त तेज़ है कि सच में ही आपके भविष्य, आपके बच्चों का भविष्य बना देगा। अगर देखिए आज अभी आप अगर स्टॉक ख़रीदते हैं, या मैंने एक इसके पहले कई बार वीडियो डाला था, अगर वो आपने अगर देख के अगर आप वहाँ पे ख़रीदते हैं तो आपको बहुत ही एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और ये स्टॉक तभी लीजिएगा अगर आप फ्यूचर मतलब इतने लंबे समय तक के लिए लीजिएगा कि ये आपके बच्चों के लिए काम आए। लगभग कम से कम पाँच से छः साल होल्ड रखने के लिए ये स्टॉक है। अगर आप इससे ज़्यादा अगर 10-20 साल अगर आप रोक सकते हैं तो भी आपके लिए ये स्टॉक बहुत ही अच्छा है। चलिए मैं इस स्टॉक के बारे में कुछ बात कर लेता हूँ और आपको दिखाऊंगा भी कि वीडियो मैंने कब डाला था। देखिए अगर मैं इस स्टॉक के मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करूं तो लगभग तीन हज़ार चार सौ तिरसठ करोड़ का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। अगर मैं इसकी करंट मार्केट प्राइस की बात करूं तो तीन सौ पंद्रह रुपये इसका करंट मार्केट प्राइस है। अगर मैं बावन बिग हाई और बावन बिग लो की बात करूं तो लगभग तीन सौ बाईस रुपये का बावन बिग इसका हाई है और बावन बिग लो लगभग सेवेंटी फाइव रुपये का बावन बिग लो है। देखिए ये जो आपको सेवन थ्री डबल टू जो हाई आपको दिख रहा है, ये अभी कुछ ही दिनों में मार्केट जैसे गिरी थी उसके कुछ ही दिनों पहले ये बावन बिग हाई बनाया था और फिर से एक बार इस स्टॉक में ज़बरदस्त तेज़ी आपको देखने को मिल रही है। और अगर मैं इसकी पीई की बात करूं, इस स्टॉक की जो पीई है लगभग 31.4 की पीई है। बुक वैल्यू की बात करूं तो लगभग 81.4% की पीई है। अगर मैं डिविडेंड की बात करूं तो 0.48% का डिविडेंड है। देखिए आरओई की अगर मैं बात करता हूं तो आरओई बहुत ही ज़बरदस्त है, लगभग 18.4% का यहाँ पे आरओई है। अगर मैं इसकी फेस वैल्यू की बात करूं तो ये दस रुपये का फेस वैल्यू है। और यहाँ पे अगर देखिए थोड़ा सा अगर मैं नीचे आऊँ तो यहाँ पे अगर मैं आपको ईयरली वाइज इसकी जो अर्निंग है नेट प्रॉफिट वो आपको मैं बताता हूँ। मार्च 2015 में नेट प्रॉफिट इसका 16 करोड़ था। देखिए मैं आपको हमेशा नेट प्रॉफिट इसलिए बताता हूँ कि इस कंपनी में पर ईयर कितनी ग्रोथ हो रही है और कितनी ज़बरदस्त ग्रोथ होनी चाहिए और कितनी ज़बरदस्त ग्रोथ इसमें हो रही है। देखिए आप किसी भी कंपनी में अगर आप निवेश कर रहे हैं तो उससे पहले आपको ये चीज़ देखना ज़रूरी होता है कि उस कंपनी की ईयरली अर्निंग कैसी है। भाई अगर देखिए आप किसी भी कंपनी में अगर आप पैसा लगाएंगे, अगर उसकी ईयरली अर्निंग नहीं बरोबर है, ठीक नहीं है, तो आपको वो कंपनी खुद ही नहीं कमा के, अ, कमा रही है तो आपको पैसे क्या देगी, मतलब उस स्टॉक में तेज़ी नहीं रहेगी बनी ना। अगर कोई भी स्टॉक है, भले से वो स्मॉल कैप हो या लार्ज कैप हो, कोई भी कंपनी हो, अगर वो पर ईयर वाइज वो ग्रोथ कर रही है, ठीक है, तो वो गजब की कंपनी है और उस स्टॉक में भरपूर आपको तेज़ी देखने को मिलेगी। और यहाँ पे वही मैं सेम हमेशा आपको, आप ये सोचते होंगे यार क्या बार बार वही एक ही चीज़ बताते रहता है, भाई ऐसा नहीं है। देखिए मैं अर्निंग रिजल्ट इसलिए बताना मैं ज़रूरी चाहता हूँ ताकि आप अपने से खुद डिसीजन ले। देखिए मेरा क्या है, मैं तो वीडियो बना के चपका दूंगा, ठीक है, तो आपको वहाँ ये काम ख़त्म नहीं होता ना आपका, आपका यही काम शुरू होता है कि वीडियो में अगर मैं यहाँ पे अर्निंग रिजल्ट बताऊँ तो आपको वहाँ पे ध्यान देना होता है कि ये कंपनी लंबे समय तक के लिए अच्छी है कि कम समय तक के लिए अच्छी है। और अगर मैं देखिए, हम छोटे जैसे निवेशकों निवेशक हैं, हमारे पास उतना पैसा नहीं है कि हम हर कंपनियों में पैसा लगा दें, ठीक है, तो हमें कुछ ऐसी ही कंपनी चुननी होती है कि जिस कंपनी में ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा रहे, कंपनी भागे भी बहुत तेज़, और हमें लास्ट में जाके जब हम पैसा चाहते हैं तब हमें सबसे ज़्यादा पैसा मिले। देखिए बहुत ऐसे स्टॉक हैं कि जिन्हों में जिन्होंने दस दस साल में तीस तीस गुना पैसा किया है, चालीस चालीस गुना पैसा किया है, और कोई कोई ऐसे स्टॉक है जिन्होंने पाँच पाँच सौ गुना कर दिया है स्टॉक, मतलब पाँच पाँच सौ गुना कर दिया है, ठीक है। और किसी किसी ने तो साठ परसेंट, सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, मतलब, मतलब इतना गुना, मतलब साठ गुना, सत्तर गुना, अस्सी गुना, ऐसा ऐसा रिटर्न दिया है, बहुत ही भयंकर। तो हम वही चाहते हैं कि हम वैसी ही कंपनी पकड़ें कि जो लगभग चालीस से साठ गुना पैसा हमारा कर दे दस साल के अंदर में। हम ऐसा सोच के हमें चलना होगा कि हम वैसी कंपनी पकड़ें कि हमारा दस साल या पंद्रह साल या पाँच साल में हमारा तीस से चालीस गुना पैसा हो जाना चाहिए। हमें ये देख के लंबे समय तक के लिए हमें ये देख के चलना है, तो हम उसी के हिसाब से स्टॉक की हम स्टॉक हम चुनेंगे, ठीक है, क्योंकि हर जगह तो हम पैसा लगा नहीं सकते, तो इसीलिए हमें कोई एक अच्छा, या देखिए 10-12 तो आप ऐसे ही स्टॉक चुन सकते हो, या आप देखिए हम ज़्यादा से ज़्यादा कितने में लगा सकते हैं, अगर हमारे पास पैसा है तो हम ज़्यादा से ज़्यादा 10 स्टॉक 20 स्टॉक में हम ख़रीदारी करके रख सकते हैं। इससे ज़्यादा तो हमारे पास पैसे ही नहीं रहेंगे तो हम ख़रीदारी कहाँ से करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए आपको ये चीज़ बहुत ही देखना ज़रूरी होता है। इसीलिए मैं आपको हर चीज़, कोई भी एक मैं वीडियो बनाता हूँ उस पर हमेशा लगभग लगभग अर्निंग रिजल्ट मैं दिखाना बहुत ही ज़रूरी समझता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मार्च 2015 में लगभग 16 करोड़, मार्च 2016 में लगभग 30 करोड़। यहाँ पे देखिए लगभग ये हमेशा हर ईयर में पर ईयर वाइज यहाँ पे देखिए ये कंपनी ग्रोथ होते हुए जा रही है। देखिए, और यहाँ पे अगर हम कंपेयर करें 2015 से और 2020 में, तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे लगभग 2015 में 16 करोड़ और पाँच साल, मात्र पाँच साल बाद यहाँ पे देखिए 113 करोड़ की नेट प्रॉफिट है। अगर आप कंपेयर करेंगे पाँच साल में तो इस कंपनी ने कितनी भयंकर तेज़ी से अपने अर्निंग रिजल्ट को, मतलब अर्निंग को कितनी ज़बरदस्त ये बढ़ाया है। पर ईयर वाइज इतनी भयंकर तो तेज़ी हुई है, लेकिन यहाँ पे 2020 में जो कि लॉकडाउन की सिचुएशन थी, ऐसी स्थिति में इस कंपनी ने इतनी अच्छी ग्रोथ की है, तो आप यही सोच सकते हैं कि आने वाले कल में ये कितना ज़बरदस्त आपको रिटर्न देगी। देखिए, कोई भी चीज़ आपको अगर समझ में आती है तो वो आपको सबसे अच्छी चीज़ होती है। देखिए, स्टॉक को समझने का मतलब क्या है, किसी भी आप स्टॉक में अगर पैसा लगाते हैं या किसी भी चीज़ को आप खरीदने जाते हैं तो पहले आप उसकी क्वालिटी देखते हैं, अब वो कितने साल तक चलेगा वो आप देखते हैं, फिर उसके बाद उस हिसाब से आप उसको पैसे देते हैं। तो सेम सिचुएशन यहाँ भी लागू होती है। देखिए, ये हर ईयर में ये कितनी ज़बरदस्त ग्रोथ लेके आया है, तो आगे चल के भी पॉसिबल है कि ये ग्रोथ देगा ज़रूर। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि इस स्टॉक में निवेश करना आपको बहुत ही ज़रूरी है लंबे समय तक के लिए। चलिए, थोड़ा सा अगर मैं नीचे चलूँ तो यहाँ पे मैं आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखा देता हूँ। देखिए, लगभग दिसंबर 2019 में 63.25% का होल्डिंग है प्रमोटर के पास और सेम होल्डिंग अभी दिसंबर में भी है। और यहाँ पे अगर मैं एफ आईज़ की बात कर लूँ तो एफ आईज़ ने zero point zero eight three percent का होल्डिंग लेके रखा है और डी आईज़ ने यहाँ माल ज़बरदस्त उठा के रखा हुआ है। देखा, अब दिसंबर 2019 में one four point seven five percent की होल्डिंग थी और दिसंबर 2020 में लगभग one six point two four percent की यहाँ पे होल्डिंग लेके रखी है। और अगर मैं पब्लिक की बात कर दूँ तो 21.35% की होल्डिंग थी पहले और अभी इन्होंने लगभग होल्डिंग घटा के 19.69% की होल्डिंग कर दी है। देखिए, मैं एक बात बताऊं, जो पब्लिक मतलब जो रिटेल निवेशक होते हैं उनसे माल डरवा कर, मतलब उनको डरा कर माल छीन लिया जाता है, ठीक है। क्योंकि जब इसका आईपीओ आया था, आने वाला था, अब ध्यान से सुनिए, जब इसका आईपीओ आने वाला था तो लोगों को इतना बता दिए थे कि ये कंपनी बहुत अच्छी है, ऐसी है वैसी है, ठीक है। भाई रिटेल निवेशक तो बस खाली यही सुनते हैं कि भाई कैसी कंपनी है, और उनको पता भी है कि अच्छी कंपनी है, ठीक है। तो देखिए, जब सबने फिलअप कर दिया था, सबका जब आईपीओ में फिलअप हो गया था, 3 दिन आईपीओ चलता है, तीनों दिन जब कंप्लीट हो चुका था, तब से इस कंपनी के बारे में बुराइयां चालू कर दी टीवी चैनल वाले, तब से इस कंपनी की बुराई चालू कर दिए कि अरे ये तो कंपनी गिरवी रखा हुआ है, ठीक है, और यहाँ से मतलब, अ, ये बस खाली आईपीओ इसीलिए निकाल रहा है कि अपना कर्जा चुका सके। और मतलब पब्लिक को इतना ज़्यादा डर-, डरवा दिए थे, इतना ज़्यादा मतलब उनको डरवा दिए थे पब्लिक को कि जिस दिन इसका ओपनिंग हुआ उस दिन इतनी भयंकर इसमें गिरावट हुई, भयंकर गिरावट हुई कि पूरी पब्लिक एकदम डर गई और माल बेचना चालू कर दी। और जितने डीआई थे, जितने डीआई थे सबने दबा के माल उठाया यहाँ पे, और इतनी ज़बरदस्त माल उन्होंने उठाया कि जितना गिरावट हुआ लगभग ये आ गया था 75 रुपए के आसपास। मैंने इसका जो लो आपको दिखाया है 75 रुपए के आसपास आ गया था ये गिरावट में, और डरवा के माल छीन ले रहे थे सब। और फिर जब इनके पास माल हो गया तो फिर स्टॉक को उड़ाना चालू कर दिए।
तो इसीलिए मैं फ्रेंड बोलता हूँ कि आप दूसरी की बातों पे मत जाया करिए और जो आपको कंपनी अच्छी लगती है आप उस कंपनी में ही निवेश करें, ठीक है। और आप अपने समझ से निवेश करें, भले से देखिए मैं बोल रहा हूँ या और कोई बोले, आप सुनने को सुन लिया करो कि आप वो क्या बोल रहा है और वो क्या बोल रहा है, वो कौन कैसे बोल रहे हैं, ठीक है। आपको जो अच्छा लगता हो आप वही करो, ठीक है। दूसरे की बातों में आके आप फंसो मत, ठीक है। और चलिए मैं आपको दूसरी वेबसाइट पे लेके चलता हूँ और वहाँ पे इसके बारे में मैं कुछ आपको बताना चाहूँगा। देखिए फ्रेंड, इस कंपनी का नाम है Prince pipe and fitting. आप यहाँ पे देख सकते हैं लगभग उन्नीस रुपये पंचानवे पैसे की तेज़ी है इस स्टॉक में। और ये लगभग अगर हम परसेंटेज में बात करें तो six point seven six percent की तेज़ी है। बहुत ही भयंकर तेज़ी आज कई दिनों से इसमें देखने को मिल रही है। अगर मैं देखिए ट्रेंड अगर मैं इसका देखूं तो ये बुलिश है, बहुत ही भयंकर तेज़ी। और ये देखिए जो स्टॉक की जो क्वालिटी है वो गुड क्वालिटी है। और यहाँ पे अगर मैं बताऊं तो ये अभी भी, ये अभी भी आपको सस्ते माल में मिल रही है, मतलब सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रही है। इतनी इस कंपनी की मतलब एक वैल्यूएशन है कि जो आपको इतनी तेज़ी के बावजूद भी ये कंपनी आपको सस्ते में मिल रही है। और अगर मैं यहाँ पे देखिए बात कर लूँ, जो एनालिस्ट होते हैं उनकी राय सुनना बहुत ही मतलब उनकी राय सुनना और उनकी राय देखना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि ये हमेशा देखिए हम लोग क्या है कि हम लोग किसी कंपनी में जॉब करते हैं या और कहीं किसी अदर सेक्टर में जॉब जॉब करते हैं, और ये लोग जो एनालिस्ट होते हैं वो उनका काम ही वही है, मतलब उनका जॉब ही यही है, कंपनी के बारे में देखना, कंपनी के बारे में पढ़ना, कंपनी क्या करती है, कैसे, मतलब सब कुछ ये लोग ही देखते हैं, ठीक है ना। तो इनका काम ही यही है, इसीलिए इन्होंने देखिए इसको पॉजिटिव राय दी है और इसीलिए ये इस स्टॉक में बहुत भयंकर तेज़ी देखने को मिल रही है। अगर हम रिटर्न की बात करें तो यहाँ पे देखिए लगभग वन ईयर में 89% का रिटर्न है और सिक्स मंथ की बात कर लें तो 187% का रिटर्न है। अगर थ्री मंथ की बात करें तो लगभग 30% का रिटर्न है। वन मंथ की बात करें तो लगभग यहाँ पे देखिए 20% की रिटर्न है। बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी इस स्टॉक में देखने को मिल रही है।
और अगर मैं यहाँ पे देखिए शेयर होल्डिंग की बात करूँ तो आप यहाँ पे मैं थोड़ा सा आप यहाँ पे देख लीजिए शेयर होल्डिंग पैटर्न। यहाँ पे देखिए जो मेजोरिटी शेयर होल्डर है वो प्रमोटर के पास है और गिरवी रखा हुआ शेयर कुछ भी नहीं है इनके पास। और अगर मैं म्यूचुअल फंड की बात करूँ तो लगभग आठ स्कीमों ने पैसा लगाया है, लगभग nine point double seven percent का, और एफ आई केवल चार एफ आई यहाँ पे निवेश किए हुए हैं, zero point eight three percent का यहाँ पे इनका निवेश है। अगर मैं अदर डी आईज़ की बात करूँ तो यहाँ पे देखिए लगभग six point four seven percent की यहाँ पे इनके पास होल्डिंग है। और यहाँ पे देखिए मैं आपको चार्ट पे लेके चलना चाहूँगा और चार्ट पे आपको मैं दिखाऊंगा कि इसकी कितनी ज़बरदस्त तेज़ी से ये स्टॉक ग्रोथ कर रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, और ये देखिए इसका जो चार्ट है ये ज़बरदस्त तेज़ी आज इस स्टॉक में यहाँ पे देखने को मिली। आप यहाँ पे देख सकते हैं लगभग तीन सौ रुपये की तेज़ी यहाँ पे देखने को मिली है। ये जो हाई बनाया था लगभग तीन सौ रुपये का बनाया है हाई इसने आज। और यहाँ पे देखिए जब अपना यहाँ पे तेज़ था स्टॉक, यहाँ पे देखिए लगभग तीन सौ नौ रुपये का यहाँ पे इसकी स्टॉक की तेज़ी है। और यहाँ पे आज लगभग ये तीन सौ रुपये का ही इसने हाई मार दिया। और ये जैसे ही तीन सौ नौ रुपये का ये अपना ब्रेकआउट करेगा और इसमें और भी तेज़ी देखने को मिलेगी, बहुत ही भयंकर तेज़ी इसमें देखने को मिलेगी। आप यहाँ पे देखिए ये आज कई दिनों से स्टॉक एक एकदम पूरा रॉकेट बना हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए, देखिए कितनी ज़बरदस्त तेज़ी। और ये स्टॉक थोड़ा कुछ दिन एक बॉक्स में ट्रेड किया, लेकिन फिर से इस स्टॉक में बहुत ही भयंकर तेज़ी देखने को मिली। और जब ये देखिए स्टॉक आया था लगभग सेवेंटी फाइव रुपये के आसपास, तो वहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं seventy five point three zero पे यहाँ पे ये लो बनाया था। फिर उसके बाद ये कुछ दिन इस स्टॉक में इतनी भयंकर अपर सर्किट लगी कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त इस स्टॉक में तेज़ी देखने को मिली थी। फिर ये कुछ दिन तक ये एक बॉक्स में ट्रेड किया। देखिए बॉक्स का रेंज था ये लगभग ये, ठीक है, एक सौ पंद्रह रुपये से लेके लगभग एक सौ पाँच रुपये। इसमें ये लगभग कुछ दिनों तक ये बॉक्स ट्रेडिंग किया लगभग डेढ़ मंथ के आसपास। फिर इस स्टॉक में भयंकर तेज़ी देखने को मिली और ये तेज़ी देख देखिए ये देखते देखते ही स्टॉक लगभग ये इसने हाई बना दिया था दो सौ साठ रुपये पचहत्तर पैसे का। फिर वहाँ से इस स्टॉक में थोड़ी सी तेज़ी देखने को मिली और फिर वहाँ से थोड़ा सा करेक्शन आया और फिर से ये स्टॉक एक बार फिर से ये तेज़ हो गया और फिर थोड़ा सा बॉक्स में ट्रेड किया और फिर यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन आने के बाद इस स्टॉक में फिर से भयंकर तेज़ी देखने को मिली थी। और अभी सेम सिचुएशन पीछे का इसने रिवर्स किया कि इस स्टॉक में थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली, फिर से ये स्टॉक तेज़ी बना दिया और इतनी भयंकर अभी ये देखिए तेज़ी बना दिया कि लगभग ऐसा लग रहा है कि ये अभी जो इसका जो ये हाई है, हाई तीन सौ नौ रुपये तीस पैसे का, ये कुछ ही दिनों में इसको क्रॉस करके बहुत ही गजब की इस स्टॉक में तेज़ी एक, एक बार आपको फिर से देखने को मिलेगी। तो मैं जो नए निवेशक हैं या लंबे समय के नि, नि, लिए जो निवेश कर रहे हैं वो इस स्टॉक में बने रहें और आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। देखिए मैं आपको लेके चलता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे और वहाँ पे मैं देखो मैं बताऊँगा कि ये वीडियो मैंने कब पोस्ट किया था इसका वीडियो।
फ्रेंड मैं लेके आ गया हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं लग देखिए मैंने एक वीडियो डाली थी Prince Pipes के ऊपर, यहाँ पे देखिए डाली थी, आपको मैं जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए डाली थी, केवल 10 साल में आपको बना सकता है ये करोड़पति, ठीक है, केवल 10 साल में करोड़पति बन सकते हैं। ये स्टॉक आपको केवल 10 साल में ही आपको करोड़पति बना देगा। और इस स्टॉक मतलब इस वीडियो में मैंने आपको सारी कैलकुलेशन दी है कि कैसे आप करोड़पति बन सकते हैं। और इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ फ्रेंड कि आप अगर इस स्टॉक में निवेश करेंगे तो आपको बहुत ही एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। Okay, thank you friend.